तेईस दिसंबर राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप जरा अपनी बहस करने की आदत को काबू में रखें। आज आप शायद थोड़ा उत्तेजित हो जाएँ व बहस में पड़ जाएँ। शांत रहें और बस अपने काम करने में लगे रहें। अगर आप अपने इस उद्देश्य को पूरा कर लेंगे तो आपको अच्छा तो लगेगा ही, साथ ही आपको मानसिक शांति भी मिलेगी।
तेईस दिसंबर राशि मेष रोमांस।
आज आप एक ऐसे नए दोस्त से मिलेंगे जो आपके भविष्य की सफलता में सहायक साबित होगा। ये आपका रोमांस पार्टनर भी हो सकता है। इसके साथ अपने रिश्ते की संभावनाओं पर विचार करें। अपनी इच्छाओं और सपनों को इसके साथ शेयर करें और देखें कि आपका भविष्य कहाँ जाता है।
तेईस दिसंबर राशि मेष करियर।
आज विद्यार्थी एक लंबे सत्र के बाद फिर से किताबों में मन लगाएँगे। आज के दिन परीक्षा देने वाले विद्यार्थी अपने प्रदर्शन से संतुष्ट रहेंगे। आज के दिन शैक्षणिक लक्ष्यों की ओर चलने से उन्हें प्रभावी तरीके से पूरा किया जा सकता है।
तेईस दिसंबर राशि मेष फाइनेंस।
आप अपनी समझदारी से अपने प्रोजेक्ट की योजना अच्छी तरह से बना लेंगे। कोई निवेश करने से पहले आप जोखिम को ठीक से जाँच परख लें, क्योंकि इसका फ़ायदा बाद में जाकर दिखेगा। इसमें आपकी समझदारी और हिम्मत काम आएगी। आज इन सब मामलों में अपने दिल की सुने।
तेईस दिसंबर राशि मेष हेल्थ।
आज तनाव की स्थिति बन सकती है, इसलिए काम पर या घर पर इस बात का ध्यान रखें। यह परेशानी बढ़ सकती है अगर आप नकारात्मक सोच रखते हैं। खुद में सकारात्मक सोच लाएँ और जीवन का आनंद लें। साथ ही खुद को किसी नए कार्य में लगाएँ ताकि आप नकारात्मक सोच से बच सकें।
तेईस दिसंबर राशि वृष ओवरव्यू।
कुछ समय से आपके घर पर छोटी छोटी बातों को लेकर झगड़े हो रहे हैं, लेकिन आज आपने इन झगड़ों को खत्म करने की ठान ली है। आज अपने प्रयासों से आप ये कर ही डालें। जब आप सबको एक साथ ही घर में रहना है तो फिर लड़ाई करके क्यों रहा जाए? कोशिश करें कि सब एक दूसरे के साथ मिलकर रहें।
तेईस दिसंबर राशि वृष रोमांस।
आज अपने प्रेमी के साथ आप यादगार पल बिताएँगे। सभी परेशानियों को पीछे छोड़कर साथ घूमने से संबंध में नई मजबूती आएगी।
तेईस दिसंबर राशि वृष करियर।
अपनी रचनात्मकता व कार्यक्षमता का प्रयोग करने से कार्यक्षेत्र में आपको सम्मान मिलेगा। इनका प्रयोग आप वित्तीय लाभ प्राप्त करने के लिए भी कर सकते हैं। भविष्य में इससे आपको कंपनी में महत्वपूर्ण स्थान भी मिल सकता है।
फैशन डिजाइनर्स को भी अपने क्षेत्र में कुछ नया करने की कोशिश करनी चाहिए।
तेईस दिसंबर राशि वृष फाइनेंस।
अगर साझेदारी में कोई काम शुरू करते हैं तो आज इसमें किसी तरह का फायदा नहीं दिख रहा है, इसलिए अभी तो इस ख्याल को हर हाल में मन से निकाल दें। इसका यह भी कारण हो सकता है कि जिसके साथ आप साझेदारी करने जा रहे हैं वह व्यावसायिक तौर पर आपके बराबर का नहीं हो और बाद में आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़े।
तेईस दिसंबर राशि वृष हेल्थ।
आज खुशखबरी मिलने से आपकी सेहत और आपका मन खुश रहेगा। एक नया बच्चा जल्दी ही आपके परिवार में आ रहा है, जिसकी वजह से आपकी आत्मा को संतुष्टि मिलेगी। इस खुशी से आप ऐसा महसूस करेंगे जैसे कि आप संसार के सबसे ऊपरी शिखर पर पहुंच गए हैं।
तेईस दिसंबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपको लगेगा कि आप गुस्से और चिंता की चपेट में आ रहे हैं। आज अपनी जिंदगी के बहुत से क्षेत्रों में उन्नति की धीमी रफ्तार के कारण कुछ हताशा भी है, लेकिन आप इस परिस्थिति से भी न घबराएं, क्योंकि इससे आपको पता चल जाएगा कि आप कितने पानी में हैं। इससे आप अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए नई योजनाएं भी बना सकते हैं।
तेईस दिसंबर राशि मिथुन रोमांस।
संवेदनशील रिश्तों पर आपस में बातचीत करते हुए ध्यान रहे कि आपकी बातों से गलतफहमियां न पैदा हों। कुछ कहने से पहले भली प्रकार सोच लें, वह अपने साथी की बातों को भी ध्यानपूर्वक सुनें।
तेईस दिसंबर राशि मिथुन करियर।
कार्यालय में आपसी परेशानी पैदा हो सकती है। आज आपको चल रही परेशानी को झेलना होगा, जिसने आपको थोड़ा चिड़चिड़ा बना दिया है। घबराएं नहीं, क्योंकि ये रुकावटें अस्थायी हैं और जल्दी ही दूर हो जाएंगी। कार्यालय में रिश्ते कुछ ठीक नहीं हैं, लेकिन याद रखें कि आप इस बारे में अपने उच्चाधिकारियों को नहीं बता सकते।
तेईस दिसंबर राशि मिथुन फाइनेंस।
आज अचानक कोई आर्थिक लाभ हो सकता है। इस तरह आप देखेंगे कि आपके पास जो चीजें कल तक नहीं थीं, वो आज हो गईं। हो सकता है शेयर बाजार से आपको आज बड़ी आमदनी हो गई या फिर कहीं से आपको कोई उपहार के रूप में कोई ऐसी बड़ी रकम मिल गई जिसकी आप सोच भी नहीं सकते थे। तो फिर इस तरह जेब मालामाल होने का जश्न मनाइए।
तेईस दिसंबर राशि मिथुन हेल्थ।
अगर आप उनमें से हैं जिन्हें खाना बहुत पसंद है तो आज वो दिन है जब आप नई चीजों का आविष्कार कर सकते हैं। आज आप भाग्यवान हैं, आपकी पाचन क्रिया ठीक रहेगी, इसलिए आज आप कुछ भी खाकर मजे लूट सकते हैं।
तेईस दिसंबर राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप अपने जीवन में अपने परिवार, दोस्तों और जीवन साथी की भूमिका को पहचानेंगे। आपको जब भी सहायता की जरूरत पड़ती है, वो हमेशा आपके साथ रहते हैं।
आज आप किसी तरह उन्हें ये अवश्य दिखा दें कि आप भी उनसे कितना प्यार करते हैं और वो आपके जीवन में कितना महत्व रखते हैं।
तेईस दिसंबर राशि कर्क रोमांस।
आज आप अपने आप को अपने साथी से हुई गलतफहमियों से आहत महसूस करेंगे। अपने साथी द्वारा कही गई बात को ध्यानपूर्वक सुनें, जो कि आपके हित के लिए है। गलतफहमी का कारण आपके किसी मित्र का अनावश्यक हस्तक्षेप भी हो सकता है। अपने मित्र की बातों पर ध्यान न देकर अपने साथी के प्रति वफादार बने रहें।
तेईस दिसंबर राशि कर्क करियर।
कार्य क्षेत्र में आज आपको बहुत ही ध्यान से काम करना होगा। अगर आपने पूरे ध्यान से काम नहीं किया तो आप इच्छित परिणाम प्राप्त नहीं कर पाएँगे। आप उस काम को चुन लें जिसे आप सबसे पहले करना चाहते हैं और मन लगाकर उसे पूरा करने की कोशिश करें। तभी आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकेंगे।
तेईस दिसंबर राशि कर्क फाइनेंस।
आयकर विभाग की तरफ़ से आपके लिए कोई मुश्किल खड़ी होने के संकेत हैं, इसलिए ध्यान रखें कि आपके कर चुकाए गए हैं। अगर नहीं चुकाए गए हों तो अब चुका दें। आप पहले भी टैक्स जैसे मामलों में दोषी नहीं रहे हैं, इसलिए आज कोई समस्या खड़ी होती है तो आप उससे निपट लेंगे। अगर मन में कोई खोट नहीं है तो फिर ऐसी किसी बात का डर भी क्या है?
तेईस दिसंबर राशि कर्क हेल्थ।
अगर आपको बालों की समस्या है तो अब वह सुधरती नज़र आएगी। आप इसका स्वागत करें और इस बदलाव का इस्तेमाल अच्छा महसूस करने और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने में करें।
तेईस दिसंबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप दूसरों के सामने अपनी छवि सुधारने में ही लगे रहेंगे। आपको सलाह दी जाती है कि आप दूसरों को बदलने की बजाय अपने आप को बदलने की कोशिश करें और ये बदलाव केवल बाहर से न होकर अंदरूनी होना चाहिए। अगर आपका दिल अच्छा होगा तो आपकी अच्छाई अपने आप ही बाहर आ जाएगी। आपकी अच्छाई के कारण सामने वाला खुद ही आपके साथ अच्छा व्यवहार करने लगेगा।
तेईस दिसंबर राशि सिंह रोमांस।
आज आपके प्रेम प्रसंग के बीच एक बड़ी रुकावट के दूर होने से आप राहत महसूस करेंगे। यदि आप किसी साथी की तलाश में हैं या किसी को अपने दिल की बात बताना चाहते हैं तो आज का दिन सबसे उत्तम है। आज आपकी कुछ इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी।
तेईस दिसंबर राशि सिंह करियर।
यदि आप नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो इसके लिए काफ़ी सारी योजनाएँ बनाने की आवश्यकता है। यदि इस निर्णय को थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए तो ज़्यादा सही होगा। आपके वर्तमान कार्यालय में आपको सहकर्मियों का भरपूर सहयोग मिला है, साथ ही किसी प्रभावी व्यक्तित्व का साथ भी।
तेईस दिसंबर राशि सिंह फाइनेंस।
आपको आज लगेगा कि पिछले दिनों आपके जो आर्थिक नुकसान हुए थे, उनकी आज कुछ भरपाई हो गई। अचानक आई किसी रकम से आपका बैंक बैलेंस भी दुरुस्त हो जाएगा, लेकिन रुपए पैसे के मामले में कोई हड़बड़ी ना दिखाएँ। हालाँकि आपके लिए गए कुछ फैसले अच्छे साबित होंगे और इससे आपका आर्थिक संकट भी काफ़ी हद तक दूर होगा। आप अच्छा सोचें, समय बदलने वाला है।
तेईस दिसंबर राशि सिंह हेल्थ।
ज़्यादा और अस्वस्थ खाना खाने से आपकी सेहत और ऊर्जा पर नकारात्मक असर पड़ेगा। आप ताजे फल खाएँ, चिप्स पर ध्यान न लगाएँ। आज के दिन आपको अपना ध्यान स्वच्छ और सुरक्षित खाने में लगाना होगा। अगर आप अपना ध्यान स्वच्छ और स्वस्थ जीवन शैली में लगाएँगे तो जल्द ही आपको इसका परिणाम मिल जाएगा।
तेईस दिसंबर राशि कन्या ओवरव्यू।
आज ज़रूरत पड़ने पर आपको मदद ज़रूर मिलेगी। कोई सत्ताधारी मुसीबत के समय आपकी मदद को आगे आएगा। इस सहायता का उपयोग करने में बिल्कुल भी न हिचकिचाएँ। आज आप किसी मुसीबत का हल करने में पूरी तरह से सफल रहेंगे। मुसीबत से बाहर निकलने के लिए आपको अपनों की मदद लेनी चाहिए।
तेईस दिसंबर राशि कन्या रोमांस।
अपने मन के पार्टनर से मिलने का ख्याल आपको आज उलझाए रखेगा। आपका धीरज और दृढ़ता आज या कल आपके लिए अच्छा परिणाम लाएँगे। अगर आप अपनी पसंद और प्राथमिकता पर अडिग रहेंगे तो निश्चित है कि वैसा पार्टनर आपको जल्द ही मिल जाएगा।
तेईस दिसंबर राशि कन्या करियर।
यदि आप IT के क्षेत्र में काम करते हैं, तब पाएँगे कि आप पर दबाव कुछ ज़्यादा ही है। बहरहाल ये किसी बड़े प्रोजेक्ट के पूर्ण होने से पहले की दबावपूर्ण स्थिति है। चाहे कितना भी दबाव क्यों ना हो, आप अपना काम सही समय पर पूरा कर लेंगे।
तेईस दिसंबर राशि कन्या फाइनेंस।
आप किसी मनोरंजन उद्योग से जुड़े हैं तो आज आपके फ़ायदे का दिन है। कोई ऐसा अनुबंध या काम जो लंबे समय से लटका पड़ा था, आज हो जाएगा। अपने करियर की सफलता के लिए इस मौके का लाभ उठा लीजिए।
तेईस दिसंबर राशि कन्या हेल्थ।
आज आपको ध्यान लगाने का महत्व समझ आएगा। इससे आपके दिमाग में शांति होगी और दिन की अच्छी शुरुआत कर सकेंगे। आपको इसका फ़ायदा अल्पविधि और लगते समय में मिलेगा।
तेईस दिसंबर राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप मानसिक शांति से वंचित रहेंगे। अच्छा होगा कि आप कुछ मनोरंजक गतिविधियों में भाग लें। आप अपने परिवार या दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने भी जा सकते हैं। अगर ना भी जाएँ तो फ़ोन पर ही अपने किसी प्रियजन से बात कर लीजिए। आपका दिल खुश हो जाएगा। आप ज़्यादा चिंता ना करें, क्योंकि आपको आपकी मानसिक शांति जल्द ही वापस मिल जाएगी।
तेईस दिसंबर राशि तुला रोमांस।
आज आप अपने संबंध को अगले स्तर पर ले जाने के बारे में सोचेंगे। हो सकता है आप अकेले हों और किसी साथी के प्रति प्रेम की भावना विकसित हो रही हो, अथवा आप किसी से मिल रहे हैं और शादी के विषय में सोच रहे हैं। दोनों ही सूरतों में संबंध को अगले स्तर पर ले जाना आपका मुख्य लक्ष्य होगा।
तेईस दिसंबर राशि तुला करियर।
आज आप किसी कानूनी झगड़े में फंस सकते हैं, सावधान रहें। झगड़े को आराम से बिना किसी वकील की मदद से सुलझाने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि आज बिना कानूनी मदद के काम नहीं चलेगा तो भी बात को ज़्यादा ना बिगड़ने दें। कानूनी झगड़ों को सुलझने में बहुत समय लग जाता है।
तेईस दिसंबर राशि तुला फाइनेंस।
आज आपकी चुस्त और चतुर सोच आपको सही फैसला लेने में काम आ सकती है। जो व्यवसायकर्ता शेयर बाज़ार में काम कर रहे हैं, उनके लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यवसाय कई ऊंचाइयाँ छुए तो सिर्फ़ मेहनत ही नहीं, बल्कि आपको सारा काम एक तैयारी के साथ करना होगा, और यही आपकी आर्थिक कठिनाइयों को खत्म करने में मदद करेगी।
तेईस दिसंबर राशि तुला हेल्थ।
कुछ नकारात्मक सोच आपकी मानसिक शांति को बिगाड़ सकती है, इसलिए शांत रहें और तनाव कम करें। आप खुद को किसी नए कार्य में लगाएँ ताकि ऐसी सोच आपके दिमाग में न आए। अगर आपका दिमाग शांत नहीं है तो आप मन लगाकर कार्य नहीं कर सकते, परंतु शांत दिमाग से आपकी ऊर्जा शक्ति भी बढ़ती है।
तेईस दिसंबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपको सफलता मिलने के प्रबल संकेत हैं। अगर आपको अपनी सफलता के लिए दूसरों से सराहना मिले तो परेशान ना हो। ये सफलता आपको किसी भी रूप में मिल सकती है, जैसे कि अपने उच्च अधिकारी द्वारा सराहना, तरक्की या फिर कोई इनाम आदि। इसी तरह आगे भी ज़िंदगी में सफलता हासिल करते रहें।
तेईस दिसंबर राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपके लिए रोमांस अच्छा नहीं है, इसलिए आपको कुछ सुधार करने की ज़रूरत है। आप और आपके पार्टनर आज कहीं बाहर निकलेंगे और अपने रिश्ते में फिर से गर्मजोशी लाने में सफल होंगे।
तेईस दिसंबर राशि वृश्चिक करियर।
सकारात्मक सोच, कुशल संप्रेषण कला व सबके साथ मिलकर काम करने की क्षमता के कारण आप अपने करियर को नई ऊंचाइयों तक ले जा सकेंगे। इससे आपको अपने लंबे समय के उद्देश्यों को प्राप्त करने में तो सफलता मिलेगी ही, वित्तीय लाभ भी मिलेगा। किसी भी काम को नए तरीके से करने का साहस आपको सफलता ज़रूर दिलाएगा।
तेईस दिसंबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज के दिन आप अपने आप को विलासिता में डुबोना चाहेंगे। हो सकता है कोई गहने खरीदना चाहें या फिर कुछ इससे भी अधिक। आप अपने आप को इस प्रकार के सुख अवश्य दे सकते हैं, परंतु इसमें भी अपने बैंक खाते की दशा का विचार अवश्य करें। आप काफ़ी प्रयोगवादी हैं, लेकिन इस संतुलन को बनाए रखें।
तेईस दिसंबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
ध्यान रखें कि आप अच्छी चीज़ों को अपनाएँ, ताकि आप खुद को प्रोत्साहित कर सकें। आप खुद को खुशनुमा बनाए रखें, इससे आपको शांति मिलेगी। आपके सकारात्मक व्यवहार का असर आपकी सेहत पर ही नहीं, बल्कि आपके आसपास के लोगों पर भी पड़ेगा।
तेईस दिसंबर राशि धनु ओवरव्यू।
अपनी उम्र के लोगों के बीच आपकी छवि को चार चाँद लग जाएँगे। आज कुछ नई जिम्मेदारियाँ न सिर्फ़ आपके लिए आएँगी, बल्कि इनाम भी लेकर आएँगी। अपनी इस पहचान और सम्मान का पूरा मज़ा लें, लेकिन ध्यान रहे कि आप किसी भी तरह अपनी छवि धूमिल न होने दें।
तेईस दिसंबर राशि धनु रोमांस।
आज आपको अपने आप में झांकने का अवसर मिलेगा। अपने संपूर्ण विकास के लिए कुछ अच्छे निर्णय लेने होंगे। इसलिए अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराएँ। ये निश्चित कर लें कि आपका साथी भी वैसा ही महसूस करता है।
तेईस दिसंबर राशि धनु करियर।
यदि आप नई नौकरी की तलाश में हैं, तब आज कोई अच्छा प्रस्ताव मिल सकता है। हो सकता है कि ये वो काम न हो जिसके विषय में आपने सोचा था, लेकिन शुरुआत की जा सकती है, जिससे आर्थिक लाभ के संकेत प्रबल होते हैं। अनुभव का लाभ मिलेगा और बेरोजगारी दूर होगी।
तेईस दिसंबर राशि धनु फाइनेंस।
आपके व्यापार में आने वाले इस कठिन समय से निपटने के लिए आपको सबसे पहले समय निकालकर बैठना होगा व सही योजना बनानी होगी। इस विषय में चिंता ना करें। आपकी कुशलता व गुणवत्ता के चलते आप कठिन से कठिन समय में भी पार पा लेंगे। ऐसा तो कभी भी नहीं होता है कि हमेशा ही अच्छा समय चलता रहे। ये कठिन समय भी जल्दी से निकल जाएगा। आपको सही समय पर सही निर्णय लेने की आवश्यकता है।
तेईस दिसंबर राशि धनु हेल्थ।
लंबे समय से जो व्यायाम आप सीख रहे थे, उसे याद कर लें। एक्टिव बने रहने के लिए आप तरह तरह के रास्ते खोजेंगे और ऐसा करने से आपको कोई भी सेहत की समस्या नहीं रहेगी। आप चाहें तो बाइक चलाएँ, तैरने जाएँ, बैडमिंटन खेलें या फिर क्रिकेट। कुछ ऐसा करें जिससे आपकी शारीरिक मेहनत हो और आपका मन भी लग जाए।
तेईस दिसंबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप किसी ऐसी गतिविधि में भाग ले सकते हैं जो आध्यात्म से वास्ता रखती है। इससे आपको खुशी व संतुष्टि मिलेगी। इससे आपका सही मार्गदर्शन हो सकेगा, इसलिए इसका पूरा लाभ उठाएँ।
अगर आपकी इच्छा हो तो आप किसी तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं।
तेईस दिसंबर राशि मकर रोमांस।
आज आप अपने आप को प्रेम से भरपूर पाएँगे, क्योंकि आपको अपने साथी से मनचाहा साथ प्राप्त होगा। आप महसूस करेंगे कि किन्हीं शर्तों के बिना आपको पहली बार अपने साथी का सहयोग मिलेगा। ये आपसी रिश्ता व प्रेम आपकी ज़िंदगी को उड़ने के लिए भरपूर पंख देगा। आज के इस आत्मीयतापूर्ण संबंध से आप भरपूर रूप से संतुष्ट होंगे।
तेईस दिसंबर राशि मकर करियर।
आज आपको अपने करियर के संबंध में किसी निपुण सलाहकार की सलाह की ज़रूरत होगी। सलाहकार का चुनाव करते समय सावधान रहें, कहीं आपको कोई गलत सलाह न मिल जाए। वित्त से संबंधित कुछ बातों को जानने के लिए आप किताबों, अखबार या फिर इंटरनेट का सहारा लेंगे। साथ ही आप अपनी उन्नति के लिए सलाह लेना चाहेंगे।
तेईस दिसंबर राशि मकर फाइनेंस।
आप पर आर्थिक दबाव चाहे जैसा हो, आप अपनी क्षमता से उन दबावों को झेल जाएँगे। बस आप अपना लक्ष्य निर्धारित कीजिए, उसके लिए एक ठोस योजना बनाइए, उस योजना पर काम कीजिए। देखिए, आप सामने आई एक एक आर्थिक चुनौती का जमकर सामना करते हुए अपने लक्ष्य को छू लेंगे।
तेईस दिसंबर राशि मकर हेल्थ।
आपको लगातार बुरे सपने आएँगे और आप नींद में जग कर बैठ जाएँगे। उसके पीछे कुछ कारण हो सकता है। आप ध्यान लगाएँ और दूध पीकर सोएँ ताकि नींद अच्छी आए। आप आराम करेंगे तो आपको सब अच्छा लगेगा।
तेईस दिसंबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
विद्यार्थियों के लिए आगे पढ़ने के लिए समय अनुकूल है। आपको खुद को सुनियोजित करना चाहिए। जो आप करना चाहते हैं, उससे संबंधित हर पहलू पर ठीक से सोच विचार कर लें। आज आपको अपने सभी अवसरों में से सबसे अच्छे अवसर को चुनना चाहिए।
तेईस दिसंबर राशि कुंभ रोमांस।
आज आप प्यार को महसूस करेंगे। आपके अंदर शक्ति व उत्तेजना का संचार होगा। मन साथी के बारे में सोचकर डोलेगा। अपनी भावनाओं को कुछ नियंत्रित करें, किंतु जीवन के प्रति जो उत्साह प्रेम लाया है, उसका आनंद भी उठाएँ।
तेईस दिसंबर राशि कुंभ करियर।
यदि आप विद्यार्थी हैं, तब आपको अपनी किताबों से दूरी बनाकर उन व्यक्तियों से मिलना चाहिए जो आपके ही क्षेत्र के सफलतम व्यक्तियों में शामिल हैं। इनमें से अधिकांश व्यक्ति किसी जिज्ञासु विद्यार्थी से बात करने के लिए आतुर रहेंगे। इसका फ़ायदा आपको लेना चाहिए।
तेईस दिसंबर राशि कुंभ फाइनेंस।
अगर आप व्यापार में हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया दिन है। व्यापार में लाभ के संकेत हैं। कोई आर्थिक समस्या है तो वह दूर हो जाएगी। आपके लिए व्यापार और करियर के कुछ अच्छे विकल्प खुल रहे हैं, इसलिए आप कुछ नए आइडिया और संपर्क ढूँढने शुरू कर दीजिए।
तेईस दिसंबर राशि कुंभ हेल्थ।
आज खुद पर संयम रखें ताकि आपको परेशानी न हो। तनाव से आपको अनिद्रा की परेशानी हो सकती है। आज अपनी ज़ुबान पर भी संयम रखें, तभी आपको स्वास्थ्य लाभ मिलेगा।
तेईस दिसंबर राशि मीन ओवरव्यू।
आज आप आराम करें, क्योंकि आप कुछ समस्याओं के कारण परेशान हो सकते हैं। आपकी सभी समस्याएँ जल्दी ही खत्म हो जाएँगी, ज़्यादा चिंता ना करें। अपने गुस्से को काबू में रखें और ऐसा फैसला लें जो आप दोनों के हित में हो। आज आप अपने परिजनों और दोस्तों के साथ समय व्यतीत करें और फिर देखें कि आपकी परेशानियाँ कैसे छूमंतर हो जाती हैं।
तेईस दिसंबर राशि मीन रोमांस।
क्या आप हैरान हैं कि आपके सपनों का पार्टनर कहाँ छिप गया है? आज निश्चिंत रहें, आप सही दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। अगर आप किसी शैक्षणिक संस्थान या कॉर्पोरेट माहौल में काम कर रहे हैं तो आज आपको कोई विशेष अचंभा मिल सकता है।
तेईस दिसंबर राशि मीन करियर।
आज अपने मार्ग में आने वाली चुनौतियों को स्वीकार करने की कोशिश करें। इससे आप अपने नवीन विचारों का प्रयोग कर पाएँगे। ध्यान रखें, जैसे कि आपके पिछले अनुभव से आज आप यहाँ तक पहुँचे हैं, वैसे ही अपनी इस सफलता से ही आपको अगला काम मिलेगा। साथ ही दूसरों से ऊपर उठने के लिए आपको अपनी संप्रेषण कला में सुधार लाना चाहिए।
तेईस दिसंबर राशि मीन फाइनेंस।
आज आप अपना बजट बढ़ा सकते हैं एवं आपके पास आगामी योजनाओं के लिए कुछ धनराशि उपलब्ध होनी चाहिए। आपकी आर्थिक योजनाओं व कठिन श्रम के लिए धन्यवाद। इस बची राशि को आप बैंक में रखिए जहाँ इसकी आवश्यकता है, लेकिन इसके लिए आप सावधान रहें कि आपकी माली हालत उतनी बुरी ना हो जितनी आप सोचते हैं। आप अपनी आर्थिक योजनाओं को ठीक रखें और बचत की प्रवृत्ति को भी जारी रखें।
तेईस दिसंबर राशि मीन हेल्थ।
कोई परेशानी आपका मानसिक तनाव बढ़ाएगी। आपको अपनी भावनाओं पर ध्यान देना होगा, जिससे आपका स्वास्थ्य बना रहे। अपने तनाव को रोकने के लिए कुछ आवश्यक कदम उठाएँ, जिससे आप नकारात्मक परिस्थिति में जाने से बचें, क्योंकि आपके स्वास्थ्य पर असर पड़ सकता है।